पर्लर जाते हैं तरत्रा के टीटमेंट्स लेते हैं कम टाइम में गलो पाने के लिए ब्लीच इस दे बेस्ट आप्शन पर्लर में ब्लीच कराना कॉस्की होने के साथ सथ काफी टाइम कंजूमिंग भी है आजकल की भागदोर बड़ी लाइफ में हर किसी का शिटूल काफी बिजी हो गया और पार्लर जाने का टाइम कम ही मिल पाता है तो क्यों ना हम घर पे ही ब्लीच करें जिससे हमारा टाइम और पैसे दोनों बचेंगे और रिजर्ट्स बिलकुल पार्लर लाइक होंगे आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि सिर्फ 15 मिंटों में आप अपने फेशल हेर को कैसे ब्लीच कर सकते हैं तो इफ यू आर इंट्रेसेट ने प्लीच के पॉन वाचिंग ब्लीच करने से पहले हमें कुछ बातों का पता होना बहुत जरूरी होता है जिससे हमारी स्किन टाइप का पता होना बहुत जरूरी होता है आपके स्किन अगर टैंड है तो आप ब्लीच कर सकते हैं आपके face पे facial hair बहुत जादा है तब आप उसे bleach कर सकते हैं या फिर आपको patches बहुत हैं, dark patches पे या uneven skin tone है तब आप बीच कर सकते हैं बीच आपको कब नहीं करना है अगर आपकी skin acne prone है तब आपको bleach भी नहीं करना है क्योंकि वो आपकी skin की condition को और खराब कर देगा अगर आप lactating mother है तर आपको bleach नहीं करना है या फिर अगर आप pregnant lady है तब आपको bleach नहीं करना है bleach करने से पहले हमारी skin का clean होना बहुत ज़रूरी है किसी mild cleanser से अपनी skin को wash कर ले लेना है cold water से या फिर tap water से skin को पाट dry कर لेना है गिली स्किन में हमें ब्लीच कभी भी नहीं करना चाहिए मैं यहाँ पे VLCC, Instaglow, Herbal Bleach यूज़ करी हूँ मेरी स्किन टाइप सेंजिटिव है इसमें क्यूकंबर और रोज एक्स्ट्राक्ट्स है इसमें क्रीम ब्लीच, आक्टिवेटर पाउडर, पोस्ट ब्लीच पैक और यह इंस्ट्रक्शन गाइड अंदर मिलती है इंस्ट्रक्शन गाइड में आपके स्किन टाइप के कॉर्डिंग अलग-अलग ब्लीच सजेस्ट की गई है और ब्लीच लगाने का प्रोसिजर भी दिया हुआ है एक बाउल में मैं दो स्पाचुला क्रीम ब्लीच ले रही हूँ और इसमें एक स्पाचुला में डालूँगी अक्टिवेटर पाउडर टू इस टू वन का रेशियो रखना है इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी तब तक इसे मिक्स करूँगी जब तक आक्टिवेटर पाउडर अच्छे से क्रीम में डिस्जॉल्ब ना हो जाए पेस को मैंने अलड़ी माइल्ड लेंजर से वाश कर लिया है और अब एक टिशू की हल्प से वाइब कर लूँगी नेक को भी वाइब कर लूँगी एक ब्रश की हल्प से ब्लीच लगाना में स्टार्ट करूँगी ब्लीच लगाते वकिट इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि bleach हमेशा downward direction में लगाएं जिस direction में आपके facial hair की growth है उसी direction में लगाना है opposite direction में bleach को कभी भी नहीं लगाना है eye area को और lips को avoid करते हुए पूरे face पे लगा लेना है हमारा ear और neck area जो है वो face से बिलकुल मिलता जुलता हो तो उसको भी मैं bleach कर लूँगी क्योंकि sun exposure से ears भी tan हो जाते है अब इसे 15 मिन्टों के लिए सूखने के लिए छोड़ दूँगी 15 मिन्ट से जादा नहीं छोड़ूँगी फिर किसी cloth की help से पहले wipe कर लूँगी face को उसके बाद ठंडे पानी से face को wash कर लूँगी पोस ब्लीच पैक इसलिए अपलाई करते हैं जिससे जो skin में irritation होती है वो से neutralize कर देता है साथ ही साथ ब्लीच करने से skin sensitive हो जाती है और जो pores है वो open हो जाते हैं तो जब हम पैक अपलाई करते हैं तो वो open pores closed हो जाते हैं इसको मैं पूरे face नेक पे लगा लूँगी अगर आपकी bleach cream में post bleach pack में ही दिया है देन आप मुलतानी मिट्टी और rose water का mixture apply कर सकते हैं या फिर जो चंदन पाउडर होता है उसे भी गुलाब जल में mix करके आप लगा सकते हैं उस लोगों को excessive dry skin हो जाती है after bleaching तो जब ऐसी को problem हो then aloe vera के एक thin layer apply कर ले इसे skin को ठंडग भी मिलेगी और वो naturally moisturize भी हो जाएगी आप ड्राय होने के बाद मैंने नॉर्मल टाप वाटर से फेस को वाश कर लिया है and I can feel the smoothness I can feel the suppleness काफी सॉफ्ट हो गई बीच करने के बाद भी पोस्ट बीच स्किन केर हमें फॉलो करना होता है जिसे अगर आपकी बीच किया है तो डिरेक्ली आप सन में बाहर नहीं जा सकते हैं अदरवाइस उसकी जो harmful rays है वो डामेज कर देगी बीच करने के बाद हमाई स्किन सेंस्टिफ हो जाती है इसलिए हीट को अवाइड करना है तो बेस्ट टाइम जो होता है इसकिन को बीच करने का वो रात में होता है क्योंकि रात में हमें एक तो धूप नहीं होती है और रा पुरंग बाद कभी भी फेशल नहीं लेना है हमें क्योंकि स्किन काफी सेंसिटिफ होती है और पोर्स भी ओपन हुए रहते हैं ब्लीच हमें वन सब मन्त ही अपलाई करना चाहिए उससे जादा नहीं अदरवाइस हमारी स्किन ब्लैक हो जाएगी और काफी सेंसिटिफ हो तो इस बाद करता है तो सिर्फ वन सब मन्त करें वह अगर बहुत ज्यादा एमर्जेंसी है तो हमेशा नाच्रल ब्लीच अपलाई करें जब भी आप ब्लीच खरीते हैं उसकी एक स्पारी डिल्यों डेट होती है वह चेक करना बिल्कुल भी ना भूले और जो उसमें इंग झाल झाल बाओ